अगर आप cgpsc मेंस 2021 लिख रहे हैं और निबंध लेखन की तैयारी अच्छे से अभी तक नहीं हो पाई है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Competition Community आपके लिए निबंध लेखन के ऊपर एक बुक लेकर आए हैं, जिसमें न सिर्फ छत्तीसगढ़ के जो मुद्दे हैं, इसके अलावा राष्ट्रीय मुद्दे हैं और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, इन सभी को प्रॉपरली हम लोगों ने कवर किया है इस बुक में। और आपको बात बता दूं मैं ये कि ये जो बुक है, ये बुक हार्ड कॉपी में भी अवेलेबल है आपके नज़दीकी बुक स्टॉल्स पर। दूसरी एक चेतावनी है, चेतावनी ये है कि इस बुक्स की बहुत लिमिटेड कॉपीज मार्केट में सर्कुलेट की गई हैं, तो अगर आप इसको लेने में विलंब करेंगे, देरी करेंगे, तो शायद ये बुक आपको ना मिल पाए। तो अगर मेंस लिख रहे हैं, निबंध की बेहतर तैयारी करनी है, तो जाइए जल्दी से जल्दी इस बुक को ले लीजिए। नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पोखराज करता हूं एक बार आप सभी का फिर से स्वागत। ठीक है, मन में प्रश्न आ गए होंगे, प्रश्नों का जवाब मैं देता हूं। पहला प्रश्न कि आज शनिवार को छत्तीसगढ़ के current affairs का वीडियो कैसे आ गया, जबकि शेड्यूल कब का होता है? तो हर सोमवार को होता है या सोमवार का होता है। तो मैं आपको बता दूं, पिछले दो मंडे से किसी ना किसी समस्या के कारण मैंने आप सभी तक अपना वीडियो नहीं पहुंचाया। तो मेरे को ऐसा लगा कि मंडे जो है मेरे लिए कुछ खास अच्छा नहीं है, तो दिन बदल दिया जाए, क्या पता किस्मत बदल जाए। तो इसलिए ऐसा नहीं है यार, ठीक है, कुछ ऐसा हो जा रहा था मंडे को कि नहीं बना पा रहा था वीडियो, इसीलिए आप सभी को छत्तीसगढ़ के current affairs का वीडियो कब मिलेगा? हर शनिवार को मिलेगा, ठीक है, लगातार मिलेगा, निरंतर मिलेगा, ऐसा मेरा प्रयास रहेगा आपसे। दूसरा प्रश्न जो मन में आएगा वो ये है कि शनिवार को तो आनंद सर का वीडियो आता है, तो बेसिकली आनंद सर जो हैं वो पहले सैटरडे और संडे इनके वीडियो आते थे, अब आएंगे कब? संडे और मंडे। क्लियर है? तो इतवार के दिन और सोमवार के दिन आनंद सर का वीडियो आएगा, शनिवार को मिलेगा आपको छत्तीसगढ़ का current affairs. क्लियर है? तो छत्तीसगढ़ एक ऐसा सब्जेक्ट है कि cgpsc की तैयारी में अगर आप छत्तीसगढ़ या उसके current affairs को नहीं पढ़ोगे तो एकदम मन कैसे लगते, अधूरा अधूरा लगते। सुने हो नहीं? तरी फतोई ऊपर कुर्ता है, ऊपर कुर्ता, रही रही के सताथे तोरे सुरता है चना के दार। तो वैसे ही छत्तीसगढ़ का सुरता जो है ना, रही रही सताता है हम लोग को, ठीक। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि पोखराज सर सीजी की वीडियो, सीजी की वीडियो, आ गया सीजी की वीडियो, ठीक है। Competition Community से निरंतर जुड़े रहने के लिए क्या करना है, तो इस कोड को स्कैन करना है। इससे हम लोग पेमेंट नहीं मांगेंगे आपको। इस कोड के स्कैन, इस कोड को स्कैन करोगे ना तो बेसिकली क्या होगा, आप सभी को एक लिंक मिलेगा हमारा एप्लीकेशन Competition Community जो है उसको क्या करने का, डाउनलोड करने का। उस एप्लीकेशन में हमारे सारे वीडियोस और पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे। अच्छा, पीडीएफ से एक और चीज़ याद आया, बहुत लंबे समय से आप लोग के मन में था ये इस current affairs के वीडियो का पीडीएफ कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा। तो हम लोग ने वापस से अपने current affairs का मैगजीन जो है उसको मंथली एडिशन में स्टार्ट कर दिया है। और मैं आपको बता दूं, इस current affairs के मैगजीन में फैकल्टी वाइज सेक्शन है, और फैकल्टी वाइज सेक्शन जैसे मैं कि एग्जांपल देता हूं अपना, तो आपको एक सेक्शन मिलेगा पोखराज सर का, जिसमें कि मैंने जितने current affairs डाले हैं महीने में या मैंने डील किया है उन सभी को तो कवर किया ही गया है। उसके अलावा हो सकता है कि कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक मेरे से मिस हो गया हो या कोई ऐसा छोटे टॉपिक हो जो कि वीडियो में डिस्कस ना किया गया हो, तो उन सभी टॉपिक्स को भी कवर किया गया है। मतलब अब आप जितना भी पढ़ेंगे उसका सेपरेट पीडीएफ टेलीग्राम से, यहाँ से वहाँ से लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उसका नोट्स बनाने में आपको समय ख़राब करने की ज़रूरत है। बस current affairs का हमारा बुक ले लीजिए, उस बुक में पूरा कंटेंट मिलेगा जो कंटेंट हम लोग यहाँ पर वीडियो में डील कर रहे हैं। क्लियर है? एक बार ले लेना मैगजीन को, खुद समझ जाओगे। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ क्वेश्चंस थे लास्ट वीडियो में, उसको पहले डील करेंगे। तो निम्न में से कौन छत्तीसगढ़ राज्य के ग्रामोद्योग मंत्री हैं? आंसर क्या है? डी, गुरु रुद्र कुमार जी हमारे हैं ग्रामोद्योग मंत्री। और क्या क्या ऑप्शन में है? तो रविंद्र चौबे जी, आपको पता है कृषि मंत्री हैं ये। इसके अलावा अकबर जी, प्रमुख विभाग इनके पास क्या है? वन है। और शिव कुमार डहरिया जी, इनके पास प्रमुख विभाग क्या है? तो है नगरीय प्रशासन, प्रशासन लिख दिया मैं। और दूसरा क्या है? तो श्रम। क्लियर है? क्वेश्चन में ग्रामोद्योग, तो ऑप्शन डी गुरु रुद्र कुमार जी। चलो अगला क्वेश्चन क्या है? वर्ष 2021-22 के लिए मनरेगा के तहत रोजगार सृजन का लक्ष्य कितना तय किया गया है? प्राथमिक लक्ष्य कितना था? साढ़े तेरह करोड़ करोड़, जिससे बढ़ाकर पंद्रह करोड़ बहत्तर लाख मानव दिवस मैंडेज कर दिया गया था। क्लियर है ये? ठीक है, अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न क्या है? तो अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर सम्मानित संगीता संगीता खलखो किस क्षेत्र से संबंधित है? तो लास्ट वीडियो में देखा था, सबसे अधिक लेन देन करने वाली ये बैंक सखी है। ठीक है, चलो अगला प्रश्न क्या है भाई? एमएसएमई मंत्रालय नई दिल्ली द्वारा फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में सम्मानित आदिवासी महिलाएं, कौन सा ब्रांड है इनका? पता होगा आपको, कोंडानार। फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या है? सी मार्ट के लोगों का विमोचन किसके द्वारा किया गया था? भूपेश बघेल जी। क्या है भाई, बताने की जरूरत है क्या मेरे को? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री।
ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और उससे जस्ट पहले मैं आपको बता दूं कि competition Community के Raipur सेंटर में, आप सभी को पता है हमारा Raipur सेंटर कहाँ है, तो ऑफिस शिफ्ट हो गया है, कहाँ आ गया है, तो आरकेसी के सामने। ठीक है, वहां पर साउथ एवेन्यू प्लाजा नाम की एक बिल्डिंग है, उसमें सेकेंड और थर्ड फ्लोर पे हमारा कोचिंग का ऑफिस भी है और क्लासेस भी हैं। तो यहाँ पर 25 अप्रैल 2022 से हम न्यू बैचेस अनाउंस कर रहे हैं CGPSC pre plus mains integrated और साथ ही cgpsc mains के कोर्स के लिए भी। अधिक जानकारी चाहिए तो ये जो दो नंबर्स हैं, कौन सा नंबर है भाई, तो 7747901111 और 7869978414 पर आप कर सकते हैं कॉल और ले सकते हैं इंफॉर्मेशन को, जानकारी को। चलिए तो आज के पहले टॉपिक पे आते हैं। वही तरीका रहेगा, टॉपिक को डील करेंगे प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। ठीक, चलिए तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री, ठीक है भाई, इन्होंने क्या किया है, तो इन्होंने हमारे प्रदेश छत्तीसगढ़ के 6 मनरेगा श्रमिकों को सम्मानित किया है। अब ये न्यूज जितना पढ़ने में आपको आसान लगेगा इतना ही ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसकी डेप्थ में पढ़ाई करेंगे तो ये न सिर्फ आपके प्री के डायमेंशंस से जुड़ा हुआ है बल्कि मेंस से भी जुड़ा हुआ है। कैसे, इसको मैं बताता हूं। सबसे पहले हम प्री के अनुसार देखते हैं, क्लियर है। तो पहला क्वेश्चन बन जाएगा कि केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री ने छत्तीसगढ़ के कितने मनरेगा श्रमिकों को सम्मानित किया है, तो आंसर आ गया 6। पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आ जाएगा क्या, कितने, या इंग्लिश में how many. Second question आ जाएगा कि निम्न में से कौन सम्मानित हुआ है कौन नहीं, मतलब हु। तो नाम देखते हैं। अब देखिए इसमें ना एड्रेस वेड्रेस पता भी दिया है, बट मुझे ऐसा लगता है नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सबसे पहले है कौन, श्रीमती नीतूबाई साहू। पहली क्या, तो मशरूम उत्पादन के लिए। ठीक है, तो 6 लोगों का सम्मान हुआ है, कुछ कारण होगा, तो श्रीमती नीतूबाई साहू मशरूम उत्पादन के लिए। सेकंड है श्रीमती फूलवंती कंवर, मोमबत्ती बनाने का काम करती हैं ये, कैंडल मेकिंग और वो मशरूम प्रोडक्शन। उसके बाद है सुश्री गीतांजलि ध्रुव। और हैं सुश्री ओमेश्वरी कंवर, ये सिलाई कार्य टेलरिंग काम करती हैं, ठीक है। इसके बाद है कृष्ण कुमार सारथी जी। अब डीपीआरसीजी के वेबसाइट में अगर आप जाकर देखेंगे ना, इनके फोटो में कृष्णा कुमार सारथी लिखा है, लेकिन कंटेंट को पढ़ोगे तो कृष्ण कुमार सारथी लिखा है। तो मैं मानता हूं कि ये कृष्ण कुमार सारथी जी हैं, ठीक है। अब इसके लिए मोर संग झगड़ा झन करल धल्लू तुमन हा कि अरे नहीं सर ते कैसे कही देस, वो कृष्णा नो है, वो कृष्ण हरे मोर बगल में रथे, मैं जानथो भैया रोज मिलथो करके, तो ऐसा मत करो भैया मेरे साथ, ठीक है। इनको मिला है किसके लिए, तो बकरी पालन के लिए सम्मानित हुए हैं। और इसके बाद है श्री बिमल साव, मोबाइल रिपेयरिंग के लिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये बना कितने, तो छह। अगला क्वेश्चन क्या बना, कौन कौन हुआ है, तो सबसे पहले श्रीमती नीतू बाई साहू, ग्रीन से टिक कर देता हूं, नीतू बाई साहू, मैंने क्या बताया, मशरूम उत्पादन। उसके बाद क्या है, तो फूलवंती कंवर जी है, इन्होंने क्या किया है, तो मोमबत्ती उत्पादन, मोमबत्ती बनाने का काम किया है, कैंडल मेकिंग का। फिर उसके बाद दो सुश्री हैं, एक है क्या, गीतांजलि ध्रुव, और दूसरा ओमेश्वरी कंवर, ये टेलरिंग सिलाई का काम। उसके बाद कृष्ण कुमार सारथी जी बकरी पालन, और श्री विमल साव ये मोबाइल रिपेयरिंग। क्लियर है ये? तो I hope आप पहला क्वेश्चन समझ गए और दूसरा क्वेश्चन भी समझ गए। तो प्री के डायमेंशंस को आपने अभी तक क्या कर लिया, एक्सप्लोर कर लिया। अब मेंस के डायमेंशन पर आते हैं, ठीक है भाई। मेंस का क्या डायमेंशन है, तो आप लोग अच्छे से समझते चलना। तो जो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, MORD, ministry of rural development, MORD, ठीक है। अब ये जो MORD है, इसके द्वारा ना एक प्रोजेक्ट चलाया जाता है जिसका नाम है प्रोजेक्ट उन्नति। क्या चलाया जाता है, प्रोजेक्ट उन्नति। अब ये जो प्रोजेक्ट उन्नति है, इससे क्या किया जाता है, तो कौशल विकास, मतलब इंग्लिश में कहते हैं स्किल डेवलपमेंट, कौशल विकास या स्किल डेवलपमेंट का प्रशिक्षण दिया जाता है, ठीक है भाई। किनको दिया जाता है, तो मनरेगा श्रमिकों को। अगर आपको लास्ट वीडियो मेरा ध्यान में हो तो लास्ट वीडियो में हमने चर्चा की थी इसके बारे में, याद है, मनरेगा के बारे में बात की थी, ठीक। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act ये भागुंग बोलता है भाई, 2005। अब इस एक्ट के माध्यम से क्या किया जा रहा है, तो जो ग्रामीण परिवार हैं उनमें जो एडल्ट्स हैं और जो चाहते हैं काम करना, कैसा काम, तो अनस्किल्ड मैनुअल, मैनुअल मतलब शारीरिक, और अनस्किल्ड का मतलब होता है जिसमें कौशल ना हो, स्किल ना हो, मतलब अकुशल। तो ऐसा काम जो करना चाहते हैं इनको कम से कम 100 दिवस का या 100 डेज का रोजगार देना, ताकि इनको क्या मिले, तो आजीविका की सुरक्षा मिल सके या लाइवलीहुड का क्या मिल सके, सिक्योरिटी मिल सके। तो मनरेगा में आप समझ गए क्या होता है, ठीक है भाई। अब एक्चुअली सरकार एक कदम और आगे बढ़ रही है। सरकार ये चाहती है कि ये जो मनरेगा वर्कर्स हैं ये कैसे हैं, नॉन स्किल्ड हैं, तो क्या किया जाए, इनका स्किल डेवलप किया जाए, स्किल डेवलपमेंट किया जाए, इनके कौशल का क्या किया जाए, विकास किया जाए। और कौशल के विकास करने से क्या होगा, तो इनका अगर कौशल विकास हो गया तो ये क्या कर सकेंगे, तो स्व रोजगार जो है या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इसको जनरेट कर सकेंगे। समझ में आया? तो मनरेगा के माध्यम से सरकार वैसे भी रोजगार या एम्प्लॉयमेंट तो देती थी, लेकिन सरकार अब क्या चाहती है कि प्रोजेक्ट उन्नति के माध्यम से इन वर्कर्स का क्या हो, स्किल डेवलपमेंट हो। क्यों हो, ताकि उनको क्या मिल सके, स्वरोजगार या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मिल सके। अभी समझते जाना, क्वेश्चंस भी बताऊंगा, ठीक है। और इसी क्रम में क्या हुआ, तो इसी क्रम में कौशल विकास का ट्रेनिंग लेकर अपनी लाइफ को चेंज करने वाले छत्तीसगढ़ के जो 6 मनरेगा वर्कर्स थे इनको सम्मानित किया गया। मतलब कि ये जो 6 नाम हमने पढ़े हैं, नीतू बाई साहू है, फुलवंती कंवर है, गीतांजलि ध्रुव है, ओमेश्वरी कंवर है, कृष्ण कुमार सारथी हैं, इसके अलावा विमल साहू, ये सब क्या थे, मनरेगा वर्कर्स। अब देखिए मनरेगा वर्कर हैं, इन्होंने ट्रेनिंग ली, अब ये क्या कर रही हैं, तो मशरूम का उत्पादन कर रही हैं, मतलब खुद का काम स्टार्ट कर चुकी हैं। कंवर जी को अगर आप देखोगे, फुलवंती जी को, तो ये अब मोमबत्ती बनाने का काम कर रही हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इन्होंने भी जनरेट कर लिया। उसके अलावा गीतांजलि को, उमेश्वरी को आप देखोगे तो क्या कर रहे हैं, टेलरिंग वर्क कर रहे हैं, मतलब कुछ ऐसा काम जो वो खुद से कर रहे हैं। वैसे ही कृष्ण कुमार सारथी जी क्या कर रहे हैं, तो बकरी पालन कर रहे हैं। विमल साहु जी क्या कर रहे हैं, तो मोबाइल रिपेयरिंग। मतलब जो पहले मनरेगा वर्कर्स थे, अब स्किल डेवलपमेंट का ट्रेनिंग लेने के बाद वो क्या कर चुके हैं, तो कुछ ना कुछ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे हैं। एक प्रश्न है कि सरकार ऐसा क्यों करती है?
बहुत आसान आंसर आपको बताता हूं। आंसर क्या है पता है? अगर आप सेंसस 2011 को देखो तो भारत के ग्रामीण परिवेश में 15 से 35 वर्ष के बीच के श्रमिक या लेबर्स, मतलब लिटरली लेबर या श्रमिक नहीं बोल रहा हूं, मतलब ऐसे लोग जो कि कार्य करने में सक्षम हैं और कार्य कर सकते हैं, इनकी संख्या कितनी है पता है? अप्रोक्सीमेटली पांच दशमलव पांच करोड़, 5.5 करोड़ इतने लोग हैं। तो सरकार ये चाहती है कि ये जो कार्यबल है, वर्क फोर्स है हमारे पास इस एज ग्रुप का 15 से 35, जो कि कितना है, 5.5 करोड़ है, इसका क्या करे सरकार, अधिक से अधिक लाभ उठा सके। अब देखो सरकार कैसे लाभ उठाएगी या गवर्नमेंट कैसे बेनिफिट करेगी, तो एक बार इनको ट्रेनिंग दे दो, उसके बाद ये क्या हो जाएंगे, सेल्फ सफिशिएंट हो जाएंगे। तो ये ना सिर्फ अपने लिए पैसे कमाएंगे बल्कि क्या होगा, जो भारत की अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, उसको भी ये लोग क्या करेंगे तो बूस्ट करेंगे। मतलब एक तरीके से कहा जा सकता है डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिति पैदा होगी और भारत की अर्थव्यवस्था को क्या होगा, इससे फायदा होगा। क्लियर है ये? जनसांख्यिकी लाभांश सुने छोगे यार मेंस में आप लोग, नहीं तो आकाश सर तो बहुत अच्छे तरीके से समझा ही दिए होंगे। आप लोग मुझे भी बताइएगा, मैं भी समझना चाहूंगा कि ये लाभांश क्या होता है, कमेंट करके बताना। क्लियर है? तो ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा डेप्थ में है ना, जितने लोग हवा हवाई कर रहे थे इसको, मैं आपको बताऊं पहले पढ़ने में मेरे भी हवा हवाई लग रहा था, लेकिन जब मैं इसको एनालिसिस करने के लिए बैठा तो मुझे पता चला कि एक्चुअली इस न्यूज़ में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको निकल के आ रहे हैं, आप सभी को पता है ये छत्तीसगढ़ की इकोनॉमी से संबंधित है, हाँ कि ना, मतलब पेपर नंबर 5 से। इसके अलावा अगर आप ऐसे लिखोगे मेंस में तो उसमें भी ये इकोनॉमी से संबंधित अगर ऐसे आ गया तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है ये बात? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे कुछ चीजों को बताता हूं। अब ये जो प्रोजेक्ट उन्नति है इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, तो मैं बताया ही हूं, मनरेगा जो श्रमिक है उनके कौशल विकास के लिए व्यवस्था कराई जाती है। किस माध्यम से कराई जाती है तो मैं आपको बताऊं, प्रोजेक्ट उन्नति के अंतर्गत एक तो कृषि विज्ञान केंद्र जो है उनके माध्यम से, छत्तीसगढ़ में कितने हैं तो 27 कृषि विज्ञान केंद्र है। ये जो कृषि विज्ञान केंद्र है इसके माध्यम से कृषि से संबंधित जानकारी, इंफॉर्मेशन, नॉलेज, ट्रेनिंग, बहुत सारी चीजें जो है वो लोगों को दी जा सकती है। इसके अलावा क्या है तो है दीन दयाल उपाध्याय कौशल्य नहीं, ग्रामीण कौशल्य योजना, D D U G K Y. ये एक योजना है। इस योजना के माध्यम से भी कौशल विकास का काम, स्किल डेवलपमेंट का काम किया जाता है। इस योजना को भी अभी समझाऊंगा आपको, 30 वर्ड्स में ये योजना इंपॉर्टेंट हो सकती है। इसके अलावा क्या है, R SETI, rural self employment training institutes, ठीक है, ग्रामीण स्वरोजगार ट्रेनिंग को क्या बोलेंगे, प्रशिक्षण, इंस्टीट्यूट मतलब संस्थान। क्लियर है? तो प्रोजेक्ट उन्नति के माध्यम से एक ये योजना है जिसके माध्यम से क्या किया जाता है, स्किल डेवलपमेंट का ट्रेनिंग दिया जाता है। एक संस्थान है आरसेटी, उसके माध्यम से स्किल डेवलपमेंट का ट्रेनिंग दिया जाता है। इसके अलावा कृषि विज्ञान केंद्र है, इसके माध्यम से स्किल डेवलपमेंट में ट्रेनिंग लोगों को दी जाती है। ठीक है, अब ये तो हो गया कंटेंट। अब कुछ चीजों को देखते हैं। सबसे पहले मान लीजिए अगर आपको 30 वर्ड्स में आ जाए कि ये प्रोजेक्ट उन्नति क्या है, क्लियर है? तो प्रोजेक्ट उन्नति के बारे में आपको क्या-क्या लिखना है। तो देखिए, किसी भी परियोजना, प्रोजेक्ट, इसके बारे में, योजना इसके बारे में आ जाए, परियोजना गलती से कह दिया, प्रोजेक्ट या योजना कहना चाहिए मुझे, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसका एक पॉइंट जो कि क्या है, उद्देश्य। इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्या होता है कि यह योजना जो है वो कब शुरू हुई, किसने शुरू की, ठीक है भाई। तो ये जो प्रोजेक्ट उन्नति है इसका संचालन कौन करता है, तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, ministry of rural development, MORD, इसके द्वारा संचालित किया जाता है प्रोजेक्ट उन्नति को, ठीक है। अब ये जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है ना, इसका जो मनरेगा डिवीजन है उसी ने इस कार्यक्रम की शुरुआत की है। और ये जो योजना है इसमें मनरेगा और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission, national rural livelihood mission NRLM, इसको भी लास्ट वीडियो में मैंने डील किया था। इन दोनों के कोऑर्डिनेशन से क्या किया जाता है, इस प्रोजेक्ट उन्नति को चलाया जाता है। तो कौन चलाता है हम देख लिए, पहला point ministry of rural development, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय। अब इसका उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य है कि मनरेगा के अंतर्गत जो कार्य कर रहे ग्रामीण परिवार के सदस्य हैं उनको उनकी रुचि के अनुसार क्या करना, प्रशिक्षण देना, ताकि उन्हें स्वरोजगार मिल सके, साथ ही किसी प्रकार का रोजगार मिल सके उनके स्किल के हिसाब से। किसके हिसाब से? उनके स्किल के हिसाब से। तो स्किल अगर डेवलप कर दोगे तो हो सकता है कि कहीं एम्प्लॉयमेंट मिल जाए, नहीं तो वो चाहे तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर सकते हैं। क्लियर है? और इसी के अंतर्गत क्या किया गया, अगर बात करूं वित्तीय वर्ष 2018-19 की, मतलब फाइनेंशियल ईयर 2018-19 की, तो 100 दिनों का रोजगार हासिल करने वाले जितने परिवार हैं उनके किसी भी एक सदस्य को जिसकी आयु कितनी है, 18 से 45 के बीच है, उसको स्वरोजगार के लिए क्या किया जाता है, तो प्रशिक्षण दिया जाता है। तो यही बात हम जब से कर रहे हैं प्रोजेक्ट उन्नति में कि प्रशिक्षण दिया जाएगा, चाहे रोजगार मिल जाए, ज्यादा चांस है कि स्वरोजगार वो कर सकें। क्लियर है ये? अब आंसर क्या लिखोगे, तो दो पॉइंट में लिखना है। पहला पॉइंट क्या रहने वाला है कि ये कौन चलाता है, तो बता देना मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय। दूसरा पॉइंट रहेगा कि इसका उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य रहेगा कि मनरेगा के अंतर्गत जो कार्य कर रहे ग्रामीण परिवार हैं, रूरल फैमिलीज हैं, जो कि मनरेगा के अंतर्गत क्या कर रही हैं, वर्क कर रही हैं, उनके जो मेंबर्स हैं उनका क्या करना, स्किल डेवलपमेंट का ट्रेनिंग देना या उनकी रुचि के अनुसार ट्रेनिंग देना, ताकि क्या हो सके तो उनके कौशल का विकास हो सके। क्लियर है ये? ठीक है, तो 30 वर्ड्स में प्रोजेक्ट उन्नति ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जो मैंने बताया था आपको डीडीयू जीकेवाई, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण, ये कौशल लिखाया है, ये कौशल्य है, ठीक है, और यहाँ कौशल्या लिखा गया है, तो ये मेरे से ना टाइपिंग में गड़बड़ हो गया है, कौशल्य है, कौशल्या नहीं है, ठीक है, कौशल्य विकास योजना। तो ये जो योजना है इसे दिसंबर 2014 में क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। कौन किए थे, तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। अब इस योजना के अंतर्गत क्या किया जाता है, तो जो युवा हैं, ग्रामीण युवा, इनके कौशल में विकास करने के लिए इनको ट्रेनिंग दी जाती है और फिर उन्हें रोजगार प्रदान किया जाता है, जिससे कि उनकी बेरोजगारी जो है और गरीबी, इसको क्या किया जा सके, खत्म किया जा सके। ये जो योजना है इसका संचालन कौन करता है, तो skill development and entrepreneurship and livelihood department. तो skill development, entrepreneurship and livelihood department द्वारा इस योजना का संचालन किया जाता है। अब अगर डीडीयू जीकेवाई के बारे में लिखने के लिए आ गया आपको 30 वर्ड्स में, तो आप बता सकते हैं दिसंबर 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया, इसकी शुरुआत किया, इसको लॉन्च किया। तो पहला पॉइंट हो गया किसने लॉन्च किया। सेकंड पॉइंट में सीधा उद्देश्य लिखोगे, बता देना कि ग्रामीण जो युवा हैं इसके अंतर्गत उनके कौशल का विकास करके उन्हें रोजगार प्रदान करना। डन। तो यहां पर एक्चुअली क्या था, ये जो पहला टॉपिक था कि छह मनरेगा श्रमिक जो है उनको सम्मानित किया गया, इस टॉपिक को न सिर्फ हमने प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा बल्कि इसको कंप्लीटली डिकोड किया है। कंप्लीटली डिकोड कैसे किया है कि ये जो योजना है या प्रोजेक्ट उन्नति है इसमें क्या होगा, इसके अंतर्गत ट्रेनिंग किन तीन माध्यमों से दिया जाता है, उसके बाद इन तीनों को भी इंडिविजुअली देख लिया है। तो थर्टी वर्ड्स में उन्नति के बारे में आ जाए तो भी आप लिख लेंगे। उसके बाद मुझे लगता है आर सेटी के बारे में, D D U G K Y के बारे में लिखने को आ जाए, कृषि विज्ञान केंद्र के बारे में भी लिखने को आ जाए थर्टी थर्टी वर्ड्स में, तो भी मुझे लगता है कि आप आसानी से लिख लेंगे। क्लियर है ये? ठीक है। इसके अलावा एक फाइनल पॉइंट और इस टॉपिक में, तो प्रोजेक्ट उन्नति के अंतर्गत मनरेगा श्रमिक के कौशल विकास में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए कृषि विज्ञान केंद्र, ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान वही आरसेटी और डीडीयू दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जीकेवाई के अधिकारियों को भी इस कार्यक्रम में क्या किया गया था, सम्मानित किया गया था। और इसी क्रम में बालोद कृषि विज्ञान केंद्र के एक वैज्ञानिक हैं, नाम है डॉक्टर के आर साहू। साथ ही बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा संचालित आरसेटी की प्रभारी हैं अनीता टुडू, उनको भी क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। तो I hope ये जो कंप्लीट टॉपिक था जिसमें हमने तीन चार स्लाइड्स को देखा है, गिन ही सकते हो एक दो तीन चार, इसको आप इजीली समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं। क्या है तो छत्तीसगढ़ की ईश्वरी जो है, इन्होंने दुबई में world para athletics grand prix में क्या किया है, तो रजत पदक पदक, रजत पदक मतलब क्या होता है ये, तो होता है येलो हो गया जी पेन, हाँ सिल्वर मेडल जीता है, मतलब सेकेंड आई है। ठीक, तो छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है पहला, तो पहला क्वेश्चन प्री में बनेगा कि ईश्वरी निषाद जो हैं वो छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित हैं, तो कौन सा जिला आएगा, महासमुंद। क्लियर है ये। अब एक्चुअली हुआ क्या था मैं आपको बताता हूं। 17 से 25 मार्च 2022 को, या इसके बीच कहूं, world para athletics grand prix 2022 कहां हुआ था, दुबई में। क्लियर है ये। तो ये एक्चुअली थर्टींथ या तेरहवें फैजा इंटरनेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप के अंतर्गत ये world para athletics grand prix हुआ था 2022 का। इसमें ईश्वरी निषाद जो कि कैसी है, दृष्टि बाधित, 100% ब्लाइंड है ये, धावक मतलब रनर है। इन्होंने 400 मीटर रेस में, या 400 मीटर रेस को कहूं, 1 मिनट और 25 सेकंड्स में क्या किया, कंप्लीट किया, 1 मिनट 25 सेकंड में। और इसके साथ इन्होंने सेकंड रैंक जो है उसको क्या किया है, हासिल किया है। क्लियर है ये? तो पहला क्वेश्चन रहेगा कि ईश्वरी निषाद, ईश्वरी निषाद जी कौन से डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। सेकंड रहेगा कौन से खेल से संबंधित है। क्लियर है ये? और थर्ड जो है वो उनका पदक या प्राइज के बारे में पूछ सकता है कि उन्होंने किस इवेंट में रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल जीता है। क्लियर है? तो इस टॉपिक से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं, थोड़ा सा प्री ओरिएंटेड टॉपिक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या, शैक्षणिक छात्रवृत्ति अभियान। अब एक योजना है शैक्षणिक छात्रवृत्ति योजना, एजुकेशनल स्कॉलरशिप स्कीम कह सकते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है। तो श्रम विभाग जो है ना, इसके अधिकारी ये देखेंगे कि इस योजना के अंतर्गत जितने पंजीकृत लेबर्स हैं, श्रमिक हैं, उनके जो प्रत्येक स्कूल में या कॉलेज जाने वाले बच्चे हैं उनको लाभ मिले। या कैसा लाभ मिले, तो लाभ ऐसा रहेगा कि अगर बच्चा क्लास फर्स्ट से एट्थ तक के बीच में पढ़ता है तो उसको सालाना 1500 रुपए स्कॉलरशिप के रूप में मिलेंगे। तो फर्स्ट से एट्थ में 1500, अगर नाइन्थ से ट्वेल्थ तो मिलेंगे कितने, 3000। तो अगर फर्स्ट से एट्थ तो 1500 रुपए ईयरली वार्षिक है। नौवीं से बारहवीं में कितना है, 3000 रुपए वार्षिक छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप मिलेगी। ग्रेजुएट लेवल पे कितना है, तो 5000 रुपए है। ग्रेजुएशन कैसा हो, व्यावसायिक टाइप का, मतलब इंजीनियरिंग हो या मेडिकल हो, तो कितना मिलेगा, 8000 रुपए प्रतिवर्ष मिलेगा। और अगर पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में है तो उनको 10,000 रुपए प्रतिवर्ष की क्या मिलने वाली है, छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप मिलने वाली। क्लियर है ये बात? शैक्षणिक छात्रवृत्ति योजना जो है उसके अंतर्गत ये प्रावधान। क्लियर है ये बात? ठीक है। अब हुआ क्या, 25 मार्च 2022 के दिन हमारे जो नगरीय प्रशासन और श्रम मंत्री हैं। कौन है? डॉक्टर शिव कुमार डहरिया जी। डॉक्टर शिव कुमार डहरिया जी ने शैक्षणिक छात्रवृत्ति अभियान की शुरुआत करते हुए इस योजना के अंतर्गत 1682 मजदूर या 1682 मजदूरों के बच्चों को कितनी छात्रवृत्ति बांटी है? तो बयालीस लाख तैंतीस हजार पाँच सौ रुपए, forty two lakh thirty three thousand five hundred rupees की छात्रवृत्ति, मतलब स्कॉलरशिप बांटी है किसके माध्यम से? तो चेक के माध्यम से और आरटीजीएस, आरटीएसजी लिख दिया मैं अभी, देखो ना मोरो दिमाग ना आरटीजीएस का, आरटीएसजी नहीं, आरटीजीएस के माध्यम से, मतलब सीधा अकाउंट ट्रांसफर किया है कह दो। क्लियर है ये? ठीक है। मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, आपको इस योजना के बारे में 30 वर्ड्स में आ सकता है। क्लियर है? एक होमवर्क आपके लिए है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे ये जो योजना है इसकी शुरुआत कब हुई है। योजना ना, अभियान के नहीं, शुरुआत कब हुई है। आपके आंसर में क्या आना चाहिए? सबसे पहले शुरुआत और उसके बाद क्या प्रावधान है। तो प्रावधान तो यहां पर लिखे अच्छे हैं कि कितना कितना रुपए मिलने वाला है करके। क्लियर है ये? तो दो पॉइंट रहेगा, कब से शुरुआत हुई और क्या प्रावधान है। 30 वर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। चलो ठीक है, इसके बाद अगला है आईसीएच वायरस। तो ये हमारा बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है और बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में ना एक जू है। जू का क्या नाम है? कानन पेंडारी। अब ये जो जू है कानन पेंडारी, यहां पर 3 भालुओं की मौत हो गई है। किससे हुई है? तो infectious canine hepatitis, infectious canine hepatitis ICH virus से। अब ये जो आईसीएच है ना, ये कैसा है? तो एक वायरल डिसीज है, विषाणु जनित बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। मतलब एक बार संक्रमण हो गया तो ये बीमारी कैसी है? ला इलाज है। क्लियर है ये? मतलब जैसे कोविड में आइसोलेशन काम आता है कोरोना में, वैसे ही जानवरों में इसका संक्रमण रोकने के लिए आइसोलेशन ही एक ऑप्शन है। तो जू में जो 632, 632 दूसरे जीव हैं उन पर भी क्या हुआ है? आईसीएच का खतरा मंडरा रहा है। संक्रमण का खतरा कैसे मंडरा रहा है मैं आपको बताऊं। ये जो 3 भालू है ना जिनकी मौत हुई, उसमें से 2 ना पुरुष थे, एक महिला या मादा, यार महिला क्या कहूं, नर और मादा सही होगा। तो 2 नर और एक मादा भालू थी, पुरुष भालू महिला भालू।
गलती हो गई, माफ करिएगा, दो नर और एक मादा। तो ये जो मादा भालू थी ना, कुछ दिन पहले ये दोनों नर भालुओं के संपर्क में आई थी, तो ऐसा माना जा रहा है कि इनको पहले यह वायरस आईसीएच आया होगा, जिससे संक्रमित होकर इन्फेक्ट होकर इस मादा भालू को भी ये वायरस आ गया होगा। क्लियर है? तीनों की बहरहाल मौत हो चुकी है और खतरा जो है वो मंडला रहा, मंडरा रहा है। क्वेश्चन क्या हो सकता है? तो ये प्री से संबंधित क्वेश्चन हो सकता है। इसमें पूछेगा ये जो आईसीएच वायरस है इसका आउटब्रेक छत्तीसगढ़ में कहाँ हुआ था। ठीक है, जूस का नाम दे देगा, आपको सही टिक करना होगा, सही क्या है तो कानन पेंडारी। चलिए अब नेक्स्ट है ग्राम पंचायत छिंदिया, कहाँ है? तो सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट में। इसको बेहतर जल संरक्षण, वाटर कंजर्वेशन और प्रबंधन एंड मैनेजमेंट के लिए क्या मिला है? राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। ठीक है, देखते हैं टॉपिक में क्या है। तो सबसे पहले आप सभी को पता है भाई भारत का राष्ट्रपति कौन है? तो रामनाथ कोविंद। तो रामनाथ कोविंद जी जो हैं उन्होंने क्या किया है? तो विज्ञान भवन नई दिल्ली में तीसरा जो राष्ट्रीय जल पुरस्कार वितरण समारोह था, थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड्स, इसका जो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी था, उसमें क्या किया गया, एक कैटेगरी थी, नाम था क्या, सर्वश्रेष्ठ पंचायत। इस श्रेणी में बेहतर वाटर कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट, जल संरक्षण और प्रबंधन के लिए छत्तीसगढ़ का जो सूरजपुर जिला है उसमें जो गांव है, नाम है क्या, छिंदिया। तो गांव तो नहीं कहना चाहिए, ग्राम पंचायत छिंदिया। तो छिंदिया ग्राम पंचायत को क्या किया है, पुरस्कृत किया है, नेशनल अवार्ड मिला है, राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। और जो श्रेणी थी सर्वश्रेष्ठ पंचायत की श्रेणी में एक्चुअली ये सेकंड प्राइज मिला है। किसको मिला है सेकंड प्राइज? तो मिला है ग्राम पंचायत छिंदिया को। ठीक है, तो नेशनल अवार्ड तो है ही, लेकिन प्रैक्टिकली कौन सा पुरस्कार मिला है? तो सेकंड अवार्ड मिला है या दूसरा पुरस्कार मिला है। ठीक है, अब ये जो केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय है उसका एक विभाग है, नाम है क्या, जल संसाधन, वाटर रिसोर्सेस, नदी विकास, रिवर डेवलपमेंट और गंगा संरक्षण विभाग एंड गंगा कंजर्वेशन डिपार्टमेंट। तो इस मंत्रालय के जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग के द्वारा क्या किया गया था, तो 11 श्रेणियों में सत्तावन लोगों को अवार्ड दिया गया था। ग्रा-, 11 श्रेणी जो है उसमें से एक श्रेणी क्या थी, सर्वश्रेष्ठ पंचायत, जिसमें सेकंड प्राइज किसको मिला है, तो छिंदिया को मिला है। क्लियर है, ये ध्यान में रखेंगे। इसके साथ ही ध्यान रखना, उसी दिन कोविंद जी ने क्या किया है, तो एक कैंपेन शुरुआत की है, कैच दी रेन कैंपेन 2022। तो आपका एक तो होमवर्क रहेगा, कैच दी रेन कैंपेन 2022 के ऊपर आप 30 या 60 वर्ड्स में क्या करेंगे, आप एक आंसर लिखेंगे।
और competitioncommunity तक पहुंचाएंगे। हम देखेंगे आपके आंसर, जिसके आंसर में सबसे अच्छा लगेगा उसको मैं क्या करूँगा, तो पाँच रुपये वाला फाइव स्टार दूंगा मैं। क्या रुपये वाला? पाँच रुपये वाला फाइव स्टार। और छत्तीसगढ़िया आदमी हो तो मतलब बड़ा भजिया खवा दूं मैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट, आज का ये लास्ट टॉपिक है। अच्छा, कुछ लोगों के मन में होगा कि यार इतने दिन बाद वीडियो लाए हो और उसमें सिर्फ आप मार्च के ही एंड तक का बता रहे हो, तो एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि होगा क्या, मैं मार्च और अप्रैल के वीडियो को अलग-अलग रखना चाहता था ताकि आगे चल के आप कभी भी रिवीजन करो ना तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये मार्च का था कि न्यूज़ अप्रैल का था। तो बेस्ट क्या किया, मैंने सोचा कि इसमें मार्च को ख़त्म कर देता हूँ, अगले वीडियो से ही मैं अप्रैल को स्टार्ट करूँगा ताकि रिवीजन में आप लोग को आसानी हो, इसलिए ना, नहीं तो इतना बता रहा हूँ दस पंद्रह मिनट बताने मेरा और क्या जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कर देता, लेकिन अगले वीडियो से अप्रैल का करूँगा ताकि आप लोग को रिविजन में कोई समस्या ना हो। ठीक है। फिर वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी के नाम पर महिला सशक्तिकरण पुरस्कार। आप सभी को पता होगा छत्तीसगढ़ में क्या होता है, राज्य स्थापना दिवस एक नवंबर, इस समय क्या चल रहा होता है, राज्योत्सव। इस समय राज्य अलंकरण पुरस्कार दिए जाते हैं। तो इस बार क्या घोषणा हुई है कि अवंतीबाई लोधी, वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी के नाम पर क्या किया जाएगा, महिला सशक्तिकरण, विमेन एम्पावरमेंट का प्राइज, पुरस्कार जो है वो दिया जाएगा। ठीक है। तो भारत का जो प्रथम स्वाधीनता संग्राम था, रिवोल्ट ऑफ 1857, इस लड़ाई में वीरांगना अवंतीबाई लोधी ने क्या किया था, अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध किया था और युद्ध में क्या किया था, तो अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। टॉपिक प्री के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, पूछेगा महिला सशक्तिकरण पुरस्कार जो है वह किसके नाम से दिया जा रहा है, तो आंसर आना चाहिए वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आए और हम बात ना करें किसकी, वीर नारायण सिंह जी की, तो फिर ये टॉपिक अधूरा रह जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को अगर देखें तो देखो, भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में बहुत सारी चीजें हमको पढ़ने को मिलती है, लेकिन छत्तीसगढ़ के किसी भी व्यक्ति का उसमें उल्लेख नहीं मिलता। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि इतिहास ने जस्टिस नहीं किया है अठारह सौ सत्तावन और छत्तीसगढ़ के रिलेशनशिप के बीच में। तो अठारह सौ सत्तावन के समय छत्तीसगढ़ में भी बहुत सी क्रांतियां हुई। सबसे प्रसिद्ध क्या है, तो बलौदाबाजार जिले का सोना खान विद्रोह। इस विद्रोह में सोना खान के जो जमींदार थे वीर नारायण सिंह जी, ये नायक थे। अंततः क्या हुआ था, दस दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को इनको फांसी हुई थी और इनको छत्तीसगढ़ स्वतंत्रता संग्राम, छत्तीसगढ़ फ्रीडम मूवमेंट के प्रथम शहीद के रूप में जाना जाता है। क्लियर है। अठारह सौ सत्तावन के समय ही कुछ और क्रांतियां हुई छत्तीसगढ़ में, या इसके समकालीन कुछ और क्रांतियां थी छत्तीसगढ़ में, देख लेते हैं कौन-कौन सी। तो सरगुजा आपने पढ़ा होगा सोहागपुर विद्रोह। सोहागपुर विद्रोह के नायक कौन थे? तो थे रंगाजी बापू। कौन थे? रंगाजी बापू। ठीक है भाई। उसके बाद धर्मजयगढ़ तहसील मतलब रायगढ़ जिला, कौन सी रियासत? उदयपुर। कौन नायक थे? तो कल्याण सिंह और इनके दो भाई शिवराज सिंह और दूसरे भाई थे धीरज सिंह। ठीक है भाई। इसके अलावा उड़ीसा में संबलपुर का विद्रोह, उस समय संबलपुर छत्तीसगढ़ का भाग था। नायक कौन थे? सुरेंद्र साय। क्लियर है ये? फाइनली Raipur का सैन्य विद्रोह, सीपॉय म्यूटिनी भी कह सकते हो इसको। कौन नायक थे? हनुमान सिंह। हनुमान सिंह को क्या कहते हैं? छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे भी कहते हैं। ठीक है, मैगजीन लश्कर, ध्यान ही होगा आपको पद इनका, पूछा था प्री में। इन्होंने क्या किया था? तो 18 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन, 1858 को मेजर सिडवेल की हत्या कर दी थी। किसकी हत्या की थी? मेजर सिडवेल की। क्लियर है? तो ये कुछ ऐसे विद्रोह थे जो कि अठारह सौ सत्तावन के समकालीन कहाँ हुए थे? छत्तीसगढ़ में। डन। तो ये जो है इस वीडियो का कंटेंट था। इसके बाद फाइनली कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं जिसको आपको मुझे कंटेंट, सॉरी कंटेंट बोलता हूँ यार, कमेंट बॉक्स में बताना है। और बता दूँ बढ़िया बात है, नहीं बताए का दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में तो इसको डिस्कस करने ही वाले हैं। तो मार्च 2022 में केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा छत्तीसगढ़ राज्य के कितने मनरेगा श्रमिकों को सम्मानित किया गया? पहला क्वेश्चन। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में आईसीएच वायरस राज्य के किस पार्क में भालुओं की मौत हुई है? वायरस से, सॉरी हाँ, वायरस से राज्य के किस पार्क में भालुओं की मौत हुई है? और उसके बाद फाइनल क्वेश्चन है, प्रदेश में प्रतिवर्ष राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर महिला सशक्तिकरण पुरस्कार किसके नाम पर प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो आप सभी से निवेदन है कि ये जो क्वेश्चंस है इसके आंसर्स मुझे ज़रूर बताइए किस पे, कमेंट करके। ठीक है, तो वादा है कि अब से हर सैटरडे को मैं कोशिश करूंगा कि आप सबके पास ये जो मेरा वीडियो है छत्तीसगढ़ Current Affairs का वो पहुंचे। ठीक है, तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक। आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियोस में, तब तक thank you and take care.